हेलो दोस्तों, वन्स अगैन, वेलकम टू हरलेंड, आज की जो हम्मरी मूवी है वो है दस सीड जो 2007 में आई थी मूवी की शुरुआत में एक टेक्स्ट आता है जिस पर ये लिखावा था कि मूवी में कुछ रियल सीन्स दिखाए गए है जोके डिस्टरबिंग है और इन सीन्स को इस मूवी में हुमानिटी को बना रखने के लिए डाला गया है जिसके बाद में हम सच्पूच में कुछ रियल स्टरबिंग सीन्स देखते हैं जिसमें लोगों के दुआरा बे जुबान जानवरों को मारा जा रहा था और एक आदमी तो एक जंगली जानवर क के उपर अपने दोनों पेरों से खड़ा हो गया था और उसने उससे ऐसे ही मार दिया था और इस सभी फूटेजेस एक मास्क लगया हुए आदमी देख रहा था अब यस सीन्स शिफ्ट होता है और अगेन एक टेक्स दिखाते हैं जिसमें लिखा हुआ था कि जिसमें उससे एक इलेっels सभी चैर के उपर बढ़ बिठा कर मार जाएगा अगर वो केदी पंड़ाजर मौल्ड के तीन जड़कों के बाद भी जिन्दा रहता है तो उस केदी आज़ात कर दिया जाएगा जिसके बद हम देखते हैं कि किसी कैदी को इलेक्रिक चेर के उपर बिठाय हुआ है और उसके हाथ फिर बंदे हुए हैं ताकि उसे मौत के सज़ा दी जाए और फिर उसे 15.000 वर्ड के इलेक्रिक शौक दे जाते हैं और ये जटके इतने ज़्यादा खतरनाक थे कि एक ही जटके में उस आदमी के शरीर से दुआ निकलने लगा था और उसके शरीर से खुन भी बेहना चाल हो गया था वो आदमी तो मर जाता है लेकिन उसकी मौत भायनक मौत थी फिर बाद में शौक देने वाल आदमी जेल के वर्डन को ये कहता है कि इलेक्रिक शेर अब खराब हो चुकी है इससे और ज़्यादा लोगों को सजा न दी जाए तो ही अच्छा है चुकी इतनी भायनक मौत देकर वो इलेक्रिक शौक देने वाल आदमी भी डर चुका है जिसके जवाब में वर्डन उससे दिलासा देता है उसने सीनर ऑफिशल को चेर बदलने के लेटर लिखा है और जल्दी ही ये चेर बदल दी जाएगी फिर नेक्स सीन में हम एक बसका सीन देखते हैं जिसमें कई सारे लोग थे और वो मास्क पहने विकती भी था और यहाँ पर सब कुछ नॉर्मल था तबी एक आदमी जोड़ जोड़ से चिलाता है और कहता है कि ये सीरियल किलर है लेकिन कोई उस आदमी की बात नहीं सुनता और सभी लोग नॉर्मल डियक्ट कर रहे थे कि तबी उस आदमी की निंद खुलती है और उसे पता लगता है कि वो बस एक बुरा सपना देख रहा था ये आदमी था डिटेक्टिव बिशप और इसी ने मास्क वाले सीरियल किलर को पकड़ाया था जिसका नाम सीड था सीड ने 6 सालों में 666 किड्नेप और मडर किये हुए थे और उसे अब इसके लिए मौत की सजा मिलने वाली थी जो कि इलेक्टिक चेर पर करन देकर होने वाली थी बिशप जानता था कि सीड कितना खतरना किलर है और उसने उसके चार आफिसर को भी मार डाला था सीड को एसी जेल में रखा गया था जो कि एक आईलेंड पर थी और चारों तरफ से समंधने से घिरी हुई थी फिर जेल का वाडन सीड के पास आकर उसे आखरी ख्वाईश पूछता है लेकिन सीड उसके बदले में कुछ नहीं बोलता वो बस चूपचाब अपनी जेकर पर बेठा रहता है अब मुवी थोड़ा फ्लेश बेक में आती है जहाँ पर पुलिस ओफिसर सीड को पकड़ने की कोशिश में थे वो सीड के दुवारा छोड़गे टेप से देख रहे थे जिसमें वो रिकॉर्ड करता है कि वो लोगों को कैसे मारता है उस टेप में दिखाते हैं कि जब एक चूपचे को भूके प्यासे मरने और सड़ने के लिए छोड़ दिया जाता है तो उससे इंसान को कोई फरक नही कर दिया था अब बारी थी उस बच्चे की मा की उसे भी उसी रूम में मरने के लिए छोड़ दिया था जहां पर पहले उसका बच्चा था वो कई दिनों तक तो भूकी रहती है और फिर वो अपने ही बच्चे का सलावा बचा कुछा मास भी खाल लेती है जिसके बाद में उसका भी यह हश्र होता है जो कि उसके बच्चे का हुआ था वो भी भूक के कारण मर गई थी और फिर उसके सड़ी हुई बाड़ी को किलो ने खा लिया था सीड की वीडियो टेप से बिशप को पता लग गया था कि मंडर और किडनेप की लोकेशन क्या है बिशप अपने स फ्रस्ट फ्लोर पर और बाकी के ऑफिसर उसे अंदर ही ढूंड रहे थे नीचे बेस्मेंट में एक ऑफिसर को चेर पर बेठी हुई एक लेड़ी दिखाई दिती है लेकिन जब वो उससे पलटता है तो वो पूरी तरह से सड़ी हुई थी उसे पलटते ही एक ट्रिगर एक को गुसा कर उसे वहीं पर मार डालता है अगला ओफिसर सीट को ढूंडने के लिए उपर वाले फ्लोर पर गया हुआ था लेकिन सीट उसे भी उपर पहुशने से पहले ही निप्टा देता है हम यह देखते हैं कि बिशप बार खड़ा था लेकिन उसे कुछ भी नहीं पता कि अंदर क्या चल रहा है और उसके सारे ऑफिसर मार गए हैं फिर बिशप अंदर जाता है और उसे पता लगता है कि उसके सारे ऑफिसर मार गए हैं और अब सीड उसके पास ही आने वाला था बिशप यह समझ जाता है कि सीड ने सभी को मार दिया है और अब उसकी बारी है लेकिन बिशप बारिश और अंदेर का फायदा उठा कर सीट को पकड़ने में काम्याभ होता है. बिशप सीट को पकड़ कर पुलीस इस्टेशन लाता है जहाँ पर उसे पुलीस लोक अप में रखा गया था और दूसरे आफिसर की आख में वो चाकू मार कर उसे वही पर मार डालता है अगला आफिसर लॉक अप से भागने की कोशिश में था लेकिन सीड उससे देख लेता है वो उसके सीड पर इतनी जोर से लात मारता है कि उसका सीड जेल के सलाकों सा टकरा कर फट गया था और अब सीड ने तिन और आफिसर को मार दिया था जिसके बार में सीड को इलेक्ट्रिक चेर पर सजा देना निश्चत हो चुका था और हम देखते हैं कि सीड को जेल में इलेक्ट्रिक चेर पर बिठाने के लिए लाय जा रहा था जितने भी लोगों को सीड ने माना था उनका परिवार वहाँ पर सीड की मौत को देखने के लिए मुझूद था लेकिन सीड को इस बात का जरा भी अफसूस नहीं था कि उसने एतने सारे मासुम लोगों को ऐसे ही मार दिया सीड को जलि इलेक्टरिक चैर पर बिटाया जाता है जहाँ पर जेल के वरडन, बिशप और एको शौक देने वाला आदमी मुझुद था शौक देने वाला आदमी वरडन से कहता है कि ये चैर ठीक नहीं है और इस पर शौक नहीं दिया जा सकता लेकिन वाडन उसे इसी चेर पर शौक देने के लिए फोर्स करता है और उसे मजबूरन खराब चेर पर शौक देना पढ़ रहा था चेर पर सीट को बिठाया जाता है और जल्दी उसे इलेक्ट्रिक शौक देने की तैयरी हो रही थी सीड को चेहरा पर बिठाते हैं और उसके हाथ फिर को बानने के बाद में उसके सीड पर एक कपड़ा डाला जाता है और हमें पता लगता है कि सीड का चेहरा पुरी तरह से जला हुआ है जिसे देखने पर मरह होटे लोगों के परियोर वाले भी काप जाते हैं फिर सीड को मारने के लिए उसे 15,000 वाल्ट की एलेक्ट्रिक शॉक देते हैं जिसके 45 सेकन होने के बाद में डॉक्टर रेच चेक करता है कि सीड मरा है या नहीं लेकिन सीड जिन्दा था उसकी बॉड़ी में अभी भी हरकते हो रही थी और फिर अगेन शॉक देने वाला व्य लेकिन सीड की हार्टबिट अभी भी चल रही थी और गवर्मेंट के इंस्ट्रक्शन के अनुसार अगर कोई के दी तीन बार शॉक जेल लेता है तो उसे आज़ात कर दिया जाएगा लेकिन सीड जैसे सीड कीलर को आज़ात नहीं किया जा सकता था और सभी डिसाइड करते हैं कि सीड को डेड़ घोशित कर दिया जाए जिसके बाद में सीड को ऐसे जिन्दा गाड़ने की तैयारिया हो रही थी उसे एक कॉफी में बंद करके जेल के ही कब्रस्तान में गाड़ दिया जाता है और वहां पर डॉक्टर वाडन और बिशप तिनों मौजूद थे फिर अंदर ही अंदर कबर को खोदने में लगा हुआ था और आखिरकर सीड कबर को खोद कर बाहर आही जाता है कबर से बाहर आने के बार में सीड सबसे पहले शौक देने वाले आदमी को मारता है वो उसे शौक देने वाली चेर पर बिठाता है और उसे 15,000 के वेसे जटके देत रगाता है जिसे की शौक देने वालादमी में सीठ को दिये थे और फिर उसे तब तक शौक देता है जब तक कि मर्द नहीं जाता और फिर रखीन आता है डॉक्टर के पास में जिसने उसे जिन्दा होने पर भी डेद खुशित कर दिया था डॉक्टर अपने रूम में था और सीड उसके बेट के नीचे और सीड उसे वहीं पर पकड़ कर उसे मौत के गाट उतार देता है सीड डॉक्टर को मार चुका था और अब बारी थी वाडन की सीड वाडन की दर्वाजे पर आकर नौक करता है और बड़ रहा था कि सीड मर चुका होगा लेकिन सीड ने सभी को मार दिया था और अब वो आईलेंड को छोड़कर शेहर की तरह बढ़ रहा था अब अगले दिन सभी पुलिस आफिसर और बिशप को कबर मिलती है कि जेल के वाडन डॉक्टर और सभी लोगों की किसी कैदी ने हत्या कर दी है और इसकी जाच पड़ताल के लिए बिशप महाँ पर पोच्छता है वो देखता है कि वाडन मरा हुआ है और उसके कमरे में गिली बिट्टी के निशान है जो कि कबरे से आई हुए थे और ये सीड़ी था जो कि अपनी कबरे से वापस लोड चुका था फिर हम देखत तक तो सब कुछ शान दरता है और फिर अगेन मोत का सिलसला चुरू हो गया था एक दरदनाक मोत का सिलसला और इसा लग रहा था कि कोई सीड को कॉपी कर रहा है हम देखते हैं कि सीड अपने पुराने अंदाज में है और एक लेड़ी को हतोड़ से पीट पीट कर उसे मार बिशप को मालूम चल चुका था कि सीड अपने पूराने रूप में आ गया है और वो इसलिए अपनी पूरी फैमली की सीक्यूरिटी को बढ़ा देता है फिर एक दिन होता यह है कि बिशप को उसके ऑफिस में कोई एक टेप डिलिवर करता है जिसमें उसके घर की जाता है जहाँ पर उसे एक टीवी दिखाई देती है जिसमें उसकी वाइफ और बेटी की टेप चल रही थी और सीड उन दोनों को मारने वाला था टीवी के अंदर बिशप की बेटी उसे बताती है कि सीड यह चाता है कि बिशप सुसाइट कर ले जिसके बदले में वो उस लेकिन बिशप अपनी बेटी के मरने से पहले खुद सुसाइट कर लेता है ताकि सीड उसकी बेटी को नहीं मारे और उसे जिन्दा छोड़ दे जिसके बार में सीड बिशप के बेटी को उसके रूमे बंद करके उसे वही पर मरने को छोड़ कर चला जाता है और इसी के इस सा क्यों करता है ये तो हमें नहीं पता लेकिन मुवी की स्ट्राटिंग में जो जाणवरों को और दिखाय गए थे सिट देक रहा था उस से हुआ हिंट मिलता है कि शाय में शेड इनसानों को भी